पास्वायन ने कहा कि मोदी अगले 15 वर्षों तक प्रधान मंत्री बने रहेंगे कॉंग्रेस अधिक्ष सोनिय गंदी की और से प्रधान मंत्री नरेन मोदी को शैन्शा करार दिये जाने वले बयान को लेकर उन पर कटाक्ष करते हुए केंद्रिय मंत्री राम विलास पास्वान ने कहा कि कॉंग्रेस को चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मोदी अगले 15 वर्षों तक प्रधान मंत्री बने रहेंगे उन्होंने कहा कि मोदी के बारे में इस तरह की शब्दा वली का इस्तमाल करना उचित नहीं क्योंकि देश की जनता ने उनको जनादेश दिया है उलेग निये कि अपने सवसदी शित्र राय बरेली में सुरिया गांधी ने कहा था कि मोदी पीए में शाहिन शाह नहीं एक तरफ देश में किसान सुसाइट कर रहे है और इधर प्रधान मंत्री जश्न मना रहे है पेट्रोल 2.58 पैसे और डीजल 2.26 पैसे महंगा अतराश्टे बाजार में कच्चे तेल में आई तेज़ी के कारण घरेलू बाजार में पेट्रोल 2.58 पैसे और डीजल 2.26 पैसे प्रतिलिटर महंगा हो गया नई दरे कलमध्यरात्री से लागू हो गई है एक मेहने के दोरान पेट्रोल के दाम में लगातार तीन बार कुल चार रुपए 47 पैसे और डीजल की कीमतों में दो बार 3 रुपए 52 पैसे प्रती लिटर की बढ़ोतरी की गई है सार्जारिक शेत्र की तेल एवं गेस विपटन कंपणी जेन ओल कोर्परेशन ने बताया कि दिल्ली में आप पेट्रोल 65 रुपए 60 पैसे और डीजल 53 रुपए 33 पैसे प्रती लिटर मिलेगा तेल एवं गेस विपटन कंपणी ने बिना सबसेड़ी वाले रसोई गेस सिलेंडर के दाम में भी 21 रुपए की बढ़ोतरी की है ट्रम्प ने पत्रकार पर साधा निशाना कहा बैमान अमेरिका के राष्टरपती पत्की उमिद्वारी की डौड में शामिल रिपब्लिकन पार्टी के दावेदार डोनौल ट्रम्प ने सववाल अता सम्मेलन के दोरान एक पत्रकार को बैमान कह दिया ट्रम्प ने वरिष्ट नागरिकों की चैरिटी पर हुए सवाल के बाद ABC नेटवर्क के पत्रकार की तरफ इशारा करते हुए कहा कि आप बैमान है क्योंकि आप तथ्यों को जानते हैं और आपको सारी बाते अच्छी तरह से पता है उन्होंने कहा कि अब तक मैं जितने लोगों से मिला हूँ उनमें से आप सबसे बैमान लोगों में से हैं